हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका हाउ तु सॉल्व यूट्यूब चैनल पर आज हम डिस्कस करेंगे कि आप अपने काली लिनिक्स पर डबलू लैंड जीरो कैसे फिक्स कर सकते हैं, ठीक है अक्सर मैंने देखा है, यह ऐसा होता है कि आप डबलू लैंड जीरो को फिक्स नहीं कर पाते, ठीक है यानि कि आपका जो वाइफाई है वो वर्क नहीं करता तो मैं आपको बताओंगा कि आप उसे किस तरह फिक्स कर सकते हैं, ठीक है मान लिजीए यह मैं पहले यह कर रहा हूं, ठीक है enter तो देखिए अभी हमारा कोई भी कुछ भी सो नहीं कर रहा है मेरे इस पर लेकिन जो है वाइफाई ड्राइवर है ओके तो देखिए अभी यहाँ पर सब इंटरफेस, चीप सेट, ड्राइवर दिखा रहा है लेकिन अभी हमारा यहाँ पर कोई भी WN0 या 1 कुछ भी सो नहीं कर रहा है तो इसे हम किस तरह fix करेंगे, चलिए सिख लेते हैं, सबसे पहले आपको अपना ब्राउजर ओपन करना होगा काले निस का ब्राउजर ओपन कीजिए और गूगल पर जाके यहाँ पर लिखिए Download Compact Wireless यह लिखने के बाद Enter प्रेस कीजिए अब देखिए सबसे पहला वाला एक लिंक आएगा LinuxWireless.org यह करने के बाद आपको यहाँ से सर्च करनी होगी Wireless Compact यह आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते है मैं डेस्क्रीप्शन में भी देदूगा जी आपको कौन सा डेट का डाउनलोड करना होगा ठीक है लकिन यहाँ पर यह आप देखिए मैं आपको बता रहा हूँ पहले मुझे खोज लेने दीजिए यह आप देख सकते हैं compare to ILS 2010-06-26-p.tar.bz2 यह वाला यह वाला का आपको डाउनलोड कर लेना है यहाँ पर simply click करके आपको इसे save file कर लेनी होगी यह 2.5 MB का है तब यह फटा फटा डाउनलोड हो जाएगा मैं इसे already डाउनलोड किया हूँ है इसलिए मैं इसे दुबारा से डाउनलोड नहीं करता हूँ तो चलिए आप देखते हैं आगे का process इससे आप डाउनलोड करके simply अपने desktop पे लेके आजाईए यह आप देख सकते हैं यह वाला मेरा file है तो अब आपको क्या करना होगा अपना terminal open कीजिए open करने के बाद यहाँ पर simply आप अगर नहीं जानते हैं कि आपका कहाँ पर है वो wireless तो आपको ls करका आप सर्च कर लीजिए यह एक्चलि मैं करी देता हूँ ठीक है ls desktop अब हम यहाँ पर cd desktop ok क्योंकि यह हमारा desktop पर है enter desktop पर आगिया ls yes यह वाला ok देखिए यह वाला जो है हमारा है file तो इससे आपर काम कीजिए simply यहाँ से copy कीजिए ok क्या आपको बार-बार लिखना नहीं परता है copy उसके बाद यहाँ पर tar jx vf और उसके बाद उसको यहाँ पर paste कर दीजिए ok इस यहाँ से paste paste जैसी किया देखिए automatic एक folder यहाँ आगिया है और यहाँ भी हमारा complete हो चुका है ok अब दुबारा से ls तो अब आपको क्या करना होगा यह वाले को copy करना होगा copy करने कबाद इसे copy केल दीजिए copy करने कबाद cd उसको यहाँ पर paste कर देना है ok enter तो देखिए अभी यहाँ पर हमारा आचुका है उसका आपको यहाँ कमांड लिखनी होगी make unload ok make unload enter अभी आपको यहाँ कमांड लिखनी होगी make load ok enter देखिए यह हमारा सक्सेशफ़ली कम्प्लीट हो चुका है तो अभी हम इसको चेक करेंगे इसको में चेक करने के के लिए दुबारा से हम टर्मिनल अपन करते है यहाँ पर वही सेम कमांड दीजी आप airmon-ng ok enter yes देखिए अभी हमारा जो इंटरफेस है वो सो हो रहा है चिपसेट भी सो हो रहा है और ड्राइबर भी सो हो रहा है यहाँ देख सकते है WN0 WN1 हमारा चिपसेट भी अन्नोन है और यह हमारा ड्राइबर है तो आपने सक्सेसफुल इसको फिक्स कर लिया है आप और एक चीज़ से इसे चेक कर सकते हैं यहाँ पर आप अगर ifconfig लिखेंगे ifconfig ओके एंटर ओके तो अभी आप देखें आपर WN0 और WN1 सो हो रहा है ठीक है तो इस तरह आप इसे फिक्स कर सकते हैं काल लिनिक्स पर यह 2.0 और 1.0 दनों में सेम ही इसका है प्रोसेस तो आप इस वीडियो को देखें बड़े अराम से कर सकते हैं उसको फिक्स उम्मीद है हमारा वीडियो पसंद आया अगर पसंद आया तो लाइक बटन प्रेस करना मत भूलिए और हमारा चैनल जड़ा दूसे सस्क्राइब कर लिजिए ऐसी मज़धार वीडियो देखने के लिए ओके फ्रेंड्स बाई